तो यार जिस तरीके से पिछले साल सीएम पंक के रिटर्न से पहले WWE ने हमें हिंट देना चालू कर दिया था सीएम पंक के रिटर्न के, उसी तरीके से अब WWE ने हिंट्स देना चालू कर दिया है बीस्ट इनकारनेट ब्रॉक लेसनर के रिटर्न के। क्योंकि यार आज की मंडे नाइट रॉ के अंदर एडम पियर्स से ब्रॉन्सन रीड के खिलाफ मैच लेने के लिए सेथ रॉलिंस ने सबसे पहले बीस्ट का मेंशन किया, जहां पर वो एडम पियर्स से ये बात बोल रहे थे कि उन्होंने बीस्ट को हराया हुआ है। एंड आज की मंडे नाइट रॉ के अंदर दूसरी बार बीस्ट का मेंशन किया कोडी रोड्स ने। कोडी रोड्स ने भी गुंतर के साथ सेगमेंट में बीस्ट को हराने की बात की थी। एंड सबको पता है यार यहाँ पे बीस्ट का मतलब ब्रॉक लेसनर से है। तो भाई लोग ब्रॉक लेसनर का जो रिटर्न है वो अब बहुत ही करीब है, मे बी क्राउन जोल में या फिर हमें रॉयल रंबल के अंदर उनका रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो यार फिर से बोल रहा हूँ कि 2025 WWE और WWE फैंस के लिए बहुत ही तगड़ा जाने वाला है। इसके अलावा यार आज की मंडे नाइट रॉ के अंदर शुरुआत हो चुकी है जे ऊसो को दोबारा से ब्लड लाइन में लाने के लिए। देखो यार ये चीज लग भी रहा था कि भाई Jimmy Uso Monday Night Raw पर आएंगे एंड जे ऊसो को मनाने की कोशिश करेंगे ब्लड लाइन में वापस लाने के लिए। एंड जे ऊसो इतनी आसानी से तो नहीं मानने वाले, पास में जो उनके साथ में हुआ है उसको देखते हुए। एंड फिलहाल तो अभी वो इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन भी हैं, तो ऐसा हो सकता है कि ब्रॉन ब्रेकर के खिलाफ जो उनका इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप का जो मैच होगा वहां पर ब्लड लाइन के इंटरफेरेंस की वजह से वो अपनी इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप हार जाएं। एंड इसी चीज का बदला लेने के लिए जे ऊसो स्मैकडाउन पे ब्लड लाइन के पीछे जाएंगे। एंड अकेले तो पार पाना बहुत ही मुश्किल है जे ऊसो के लिए ब्लड लाइन से। तो जो हाल रोमन रेंस और Jimmy Uso का हुआ है वही हाल जे ऊसो का भी ब्लड लाइन करने वाली है। बट उस चीज में अभी टाइम है, लेकिन फिलहाल तो Jimmy Uso हफ्ते दर हफ्ते मनाने की कोशिश में लगे रहेंगे जे ऊसो को। बाकी भाई आज रॉ में ब्रॉन ब्रेकर को जो स्पेयर लगाया है जे ऊसो ने, वो अभी तक का सबसे खतरनाक स्पेयर लगा है मेरे को जे ऊसो का। बाकी आप लोग का इसके ऊपर क्या विचार है कमेंट में बता सकते हो। वीडियो के अंदर इतना ही। WWE की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।